Hello friends, welcome to our channel depth study. और आज का हमारा टॉपिक है Physics का नाभिकीय ऊर्जा। बता देते हैं कि क्लास जो ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हैं, आपकी जो Physics की बुक है उसका जो सेकंड पार्ट है उसमें आपका चैप्टर है नाभिकीय ऊर्जा। चैप्टर का नेम भी यही है, ठीक है। तो आज से यही चैप्टर स्टार्ट करेंगे। लाइन टू लाइन आपको वीडियो इसकी मिलती जाएगी। इस चैप्टर की भी अलग से प्लेलिस्ट हम बना देंगे, जिससे कि जो बच्चे स्टूडेंट जो हैं वो बाद में वीडियो देख रहे हैं तो वो भी आसानी से इस चैप्टर को कंप्लीट कर सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपको क्या करना है, चैप्टर का नेम भी यही डालना है, नाभिकीय ऊर्जा, और इस हेडिंग भी यही आज की हमारी है, नाभिकीय ऊर्जा। ये नाभिकीय ऊर्जा क्या होती है इसके बारे में हम बताएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने लिख रखा है कि परमाणुओं के नाभिकों के बीच होने वाली क्रिया क्या होती है, नाभिकीय अभिक्रिया कहलाती है। और इस प्रक्रिया में जो ऊर्जा मुक्त होती है उसे ही हम क्या कहते हैं, नाभिकीय ऊर्जा कहते हैं। और ये दो प्रकार की होती हैं। देखिए, पहला तो होती है नाभिकीय विखंडन, ठीक है, अभिक्रिया, और दूसरी होती है नाभिकीय संलयन अभिक्रिया। दोनों ही अलग अलग हैं, तो इनके बारे में हम डिटेल में आपको कल बताएंगे, ठीक है। नाभिकीय विखंडन में क्या होता है और नाभिकीय संलयन में क्या होता है। फिलहाल आपको पहले इसमें ये पता होना चाहिए कि नाभिक क्या होता है। फिलहाल यही तो हमने बहुत आपको इजी लैंग्वेज में लिखवा दिया है कि जो परमाणु होता है उसके जो नाभिकों के बीच क्रिया होती है वही उस क्रिया को हम कहते हैं नाभिकीय अभिक्रिया, और जो ऊर्जा मुक्त होती है उसको हम नाभिकीय ऊर्जा कहते हैं। I hope आपको ये तो याद हो गया होगा, लेकिन आपको अगर ये नहीं पता है नाभिक क्या होता है तो आपको बता देते हैं। जैसे कि आप परमाणु तो आपने सुना ही होगा। देखिए, जो परमाणु होता है वो दो भागों से मिलकर बना होता है। बहुत ज़्यादा कॉमन लैंग्वेज है ये सब, ये आपने फर्स्ट ईयर में ही सब पढ़ा होगा। दो भाग होते हैं। ये वाला जो पार्ट होता है, एक होता है इसी जो बीच वाला अंदर वाला पार्ट होता है, इसी को हम क्या कहते हैं, नाभिक कहते हैं, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछे कि परमाणु दो भाग कितने भागों से मिलकर बना है तो आप कह देंगे दो। एक भाग ये जो होता है ये कौन सा होता है, इसी पार्ट को हम कहते हैं नाभिक, और दूसरा ऐसा जो पार्ट होता है इसमें क्या होता है, इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं, ठीक है। तो आपको इतना समझ में आ गया होगा नाभिक क्या होता है, जो ये अंदर वाला पार्ट होता है परमाणु का, तो वही हमने लिख दिया है। यानी जो परमाणु के नाभिक में जो क्रिया होगी वो नाभिकीय क्रिया कहलाएगी, और जिसमें ऊर्जा रिलीज जो मुक्त होगी उसको हम क्या कहेंगे, नाभिकीय ऊर्जा कहेंगे। आगे इसके अगले क्लास में आपको विखंडन और नाभिकीय संलयन अभिक्रिया क्या होती है इसके बारे में बताएंगे। तो I hope आपको आज के क्लास में नाभिकीय ऊर्जा क्या होती है ये तो याद भी हो गया होगा और अच्छे से समझ में भी आ गया होगा। फिर मिलते हैं इसके अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।